Hi viewers, welcome back to my channel. Friends, ये देखिए आज हम सीखेंगे बहुत ही सुंदर सा और बहुत ही प्रिटी सा जिग जैग knitting pattern. इसे आप किसी भी प्रोजेक्ट में डाल सकते हैं। इसे आप लेडीज़ cardigan में, Ladies jacket में, गर्ल्स टॉप में, बच्चों के sweater में, इसे आप shawl में, स्टॉल में या एज ए बॉर्डर भी यूज़ कर सकते हैं। तो आगे की साइड से ये इस तरह से दिखता है और पीछे की साइड से ये इस तरह से दिखता है। तो इस डिज़ाइन को बनाने के लिए आपको जो Fande चाहिए होंगे वो 12 के मल्टीपल से होंगे, यानी कि 12 Fande, 12 Fande, 12 Fande, 12 Fande रखते हुए जाएंगे और प्लस तीन Fande एक्स्ट्रा रखेंगे। एक फंदा साइड में डिज़ाइन को इक्वल करने के लिए दो Fande स्टिच के होंगे। और ये जो डिज़ाइन है ये 12 रॉ का डिज़ाइन है। तो चलिए फैन बनाते हैं। तो देखिए मैंने यहाँ पर 27 Fande लिए हैं, 24 Fande 12 के मल्टीपल से लिए हैं, दो बार बारह बारह Fande लिए हैं, तो 24 Fande प्लस एक फंदा साइड में डिज़ाइन को इक्वल करने के लिए 25 Fande, दो Fande स्टिच के लिए 27 Fande. अभी तक कोई भी रॉ नहीं निकाली है, तो आप इसे आफ्टर cast on start कर सकते हैं। तो चलिए बनाते हैं पहली रॉ और सीधी साइड। पहली रॉ सीधी साइड, ये सारे Fande उल्टे उल्टे बुनेंगे। तो देखिए स्टिच को पहले सीधा बुनकर लेंगे, हम धागा आगे करेंगे, सारे Fande उल्टे उल्टे बुनेंगे। स्टिच सीधा बुन लेंगे। पहली रॉ कंप्लीट हो गई है, दूसरी रॉ रॉन्ग साइड सारे Fande उल्टे उल्टे बुनेंगे। तो हर बार इसकी रॉन्ग साइड उल्टे फंदों के साथ ही बुनेंगे।
तीसरी रो है, सीधी साइड है, एस्टिच स्लिप करेंगे, रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे, एक फंदा सीधा बुनेंगे, जाई डालेंगे, धागा आगे लाएंगे, चार फंदे उल्टे बुन लेंगे, एक, दो, तीन, चार, तीन फंदों का एक फंदा बुनेंगे, उल्टा बुनते हुए चार फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, जाई डालेंगे, धागा पीछे। एस्टिच छोड़कर यहाँ तक हमारा एक पैटर्न कंप्लीट हो गया है। इसमें हमने एक फंदा सीधा बुना, जाई डाली, चार फंदे उल्टे, तीन फंदों का एक फंदा, चार फंदे उल्टे, जाई डाली। ये बारह फंदों का पैटर्न है, दो, चार, छः, आठ, दस, बारह। फिर से इस पैटर्न को ऐसे ही बार बार रिपीट करते जाएंगे। तो देखिए फिर से एक बार, एक फंदा सीधा, जाई डालेंगे, धागा आगे लाएंगे, चार फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, तीन फंदों का एक फंदा बुनेंगे, उल्टा बुनते हुए चार फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, जाई डालेंगे, धागा पीछे। एस्टिच छोड़कर यहाँ तक हमारे दो पैटर्न कंप्लीट हो गए हैं। लास्ट में दो फंदे बचेंगे, एक फंदा सीधा, एस्टिच सीधा बुन लेंगे। तीसरी रॉ कंप्लीट हो गई है। चौथी रो रॉन्ग साइड, फिर से सारे फंदे उल्टे उल्टे बुनेंगे। पांचवी रो सीधी साइड, एस्टिच स्लिप करेंगे, रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे, दो फंदे सीधे, एक, दो, जाई डालेंगे, धागा आगे, तीन फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, तीन फंदों का एक फंदा बुनेंगे, उल्टा बुनते हुए तीन फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, जाई डालेंगे, धागा पीछे, एक फंदा सीधा। एस्टिच छोड़कर यहाँ तक हमारा एक पैटर्न कंप्लीट हो गया है। इसमें हमने दो फंदे सीधे बुने, जाई डाली, तीन फंदे उल्टे, तीन फंदों का एक फंदा, तीन फंदे उल्टे, जाई डाली, एक फंदा सीधा। फिर से इस पैटर्न को ऐसे ही बार बार रिपीट करते जाएंगे। देखिए फिर से दो फंदे सीधे, एक, दो, जाई डालेंगे धागा आगे, तीन फंदे उल्टे, एक, दो, तीन तीन फंदों का एक फंदा उल्टा बुनते हुए तीन फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, जाई डालेंगे धागा पीछे, एक फंदा सीधा, लास्ट में सॉरी एक फंदा सीधा, लास्ट में दो फंदे बचेंगे, एक फंदा सीधा, एज सीधा बुन लेंगे। तो देखिए हमारी पांचवी रॉ कंप्लीट हो गई है। छठी रॉ है रॉन्ग साइड, फिर से सारे फंदे उल्टे उल्टे बुनेंगे। सातवीं रॉ सीधी साइड, एज स्लिप करेंगे, रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे, तीन फंदे सीधे, एक, दो, तीन, जाई डालेंगे धागा आगे लाएंगे, दो फंदे उल्टे, एक, दो, तीन फंदों का एक फंदा उल्टा बुनते हुए दो फंदे उल्टे, एक, दो, जाई डालेंगे धागा पीछे, दो फंदे सीधे, एक, दो। ये देखिए हमारा एक पैटर्न कंप्लीट हो गया है। इसमें हमने तीन फंदे सीधे बुने, जाई डाली, दो फंदे उल्टे, तीन फंदों का एक फंदा, दो फंदे उल्टे, जाई डाली, दो फंदे सीधे। फिर से इस पैटर्न को ऐसे ही बार बार रिपीट करते जाएंगे। तो देखिए फिर से तीन फंदे सीधे, एक, दो, तीन, जाई डालेंगे धागा आगे, दो फंदे उल्टे, एक, दो, तीन फंदों का एक फंदा उल्टा बुनते हुए दो फंदे उल्टे, एक, दो, जाई डालेंगे धागा पीछे, दो फंदे सीधे, एक, दो, लास्ट में दो फंदे बचेंगे, एक फंदा सीधा, एज सीधा बुन लेंगे। तो देखिए सातवीं रॉ कंप्लीट हो गई है। आठवीं रॉ रॉन्ग साइड, सारे फंदे उल्टे उल्टे बुनेंगे।
नौवीं रो है, सीधी साइड है, एज स्लिप करेंगे, रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे, चार फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार, जाई डालेंगे धागा आगे, एक फंदा उल्टा, तीन फंदों का एक फंदा उल्टा बुनते हुए, एक फंदा उल्टा, जाई डालेंगे धागा पीछे, तीन फंदे सीधे, एक, दो, तीन। ये देखिए हमारा एक पैटर्न कंप्लीट हो गया है। इसमें हमने चार फंदे सीधे बुने, जाई डाली, एक फंदा उल्टा, तीन फंदों का एक फंदा, एक फंदा उल्टा, जाई डाली, तीन फंदे सीधे। फिर से इस पैटर्न को ऐसे ही बार बार रिपीट करते जाएंगे। देखिए फिर से चार फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार, जाई डालेंगे धागा आगे, एक फंदा उल्टा, तीन फंदों का एक फंदा उल्टा बुनते हुए, एक फंदा उल्टा, जाई डालेंगे, धागा पीछे करेंगे, तीन फंदे सीधे, एक, दो, तीन। लास्ट में दो फंदे बचेंगे, एक फंदा सीधा, ऐसे सीधा बुन लेंगे। नौवीं रो कंप्लीट हो गई है। दसवीं रो है रॉन्ग साइड, सारे फंदे उल्टे उल्टे बुनेंगे। ग्यारहवीं रो है, सीधी साइड है, एज स्लिप करेंगे, रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे, पांच फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, जाई डालेंगे, धागा आगे लाएंगे, तीन फंदों का एक फंदा उल्टा बुनते हुए, जाई डालेंगे, धागा पीछे, चार फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार। ये देखिए हमारा एक पैटर्न कंप्लीट हो गया है। इसमें हमने पांच फंदे सीधे बुने, जाई डाली, तीन फंदों का एक फंदा, जाई डाली, चार फंदे सीधे। फिर से इस पैटर्न को ऐसे ही बार बार रिपीट करेंगे। देखिए फिर से पांच फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, जाई डालेंगे, धागा आगे, तीन फंदों का एक फंदा उल्टा बुनते हुए, जाई डालेंगे, धागा पीछे, चार फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार। लास्ट में दो फंदे बचेंगे, एक फंदा सीधा एस्टिस सीधा बुन लेंगे। ग्यारह रॉ कंप्लीट हो गई हैं, बारह रॉ रॉन्ग साइड सारे फंदे फिर से उल्टे उल्टे बुनेंगे। तो देखिए बारह रॉ कंप्लीट हो गई है और हमारा पैटर्न भी कंप्लीट हो गया है। फिर से हम इसे फ़र्स्ट रॉ से स्टार्ट करेंगे, यानी कि सारे फंदे फ़र्स्ट रॉ में उल्टे उल्टे बुनेंगे। ऐसे ही बार बार इसकी बारह रॉ रिपीट करते जाएँगे और ये पैटर्न बनकर इस तरह से दिखने लगेगा। तो देखिए बहुत ही प्रिटी सा पैटर्न है, इसे आप किसी भी प्रोजेक्ट में डाल सकते हैं। तो फ्रेंड आप भी इसे बनाइए और अपने एक्सपीरियंस हमारे साथ शेयर कीजिए। अगर आपको हमारे पैटर्न्स अच्छे लगते हैं तो हमारे चैनल को लाइक करना, फैमिली फ्रेंड्स के साथ शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। तो फिर से मिलते हैं ऐसे ही और नए नए से पैटर्न के साथ। Till then bye bye friend.